हलो फ्रेंग्स वेल्कम टू माई यूट्यूब चानल दोस्तों आज श्राम बात करने वाले हैं आलू के रस के बारे में दोस्तों आलू के रस में अधिक मात्रा में आईरन, पोटेशियम, फासफोर्स, फाइबर, केर्शियम, प्रोटीन और विटमिन ए, बी, सी पाई जाते हैं, जो के हमारे श्रीर में बहुत महत्तपुर्ण होते हैं, आइए चलो जानते हैं कि इस रस के बारे में और इस रस से होने वाले फाइदे के बारे में, दोस्तों आलू के रस के बहुत सारे फाइदे होते हैं, जैसे कि आलू के रस को पीने से आप असानी से अपने क्याल स्टोल के स्तर को नियंत्रित कर सकते हैं यहें आपके समस्त स्वस्त सबंदी समस्याओं का हल भी है आलू का रस आपके बढ़ते हुए वजन को कम करता है इसके लिए सुबे अपने नाश्टे में दो घंटे पहले आलू का रस का सेवन करना है यहें भूख को नियंत्रित करता और वजन को कम करता है गठिये के रोग में आलू का रस बेहिद कारागार होता है आलू के जूस को पीने से यूरिक एसिड श्रीर से बहार निकलता है और गठिये की सूजन को कम करता है हिर्दे की बिमारियों और कैल स्टोल से बचने और इसे कम करने के लिए आलू बहुत फाइदे मन्द होता है यहे नब्स के अवरोद, कैंसर, हार्ट अटैक और ट्यूमर को बढ़ाने से भी कम करता है किड्नी की बिमारियों का इलाज करने के लिए आलू का जूस पीने की आदत डाल लीजी यहे बलड प्रेशर और डायवटीज को निरंतर रखने में बहुत मदद करता है अगर आपके बालों की प्रॉबल्म है आपके बालों को जल्दी बढ़ा करने के लिए आलू के जूस का निमत मास काफी मदद कार साबित होता है एक आलू को लेकर उसका चिलका निकाल लीजिए इसके टुकड़े को काटकर पीस ले अब इससे रस निकाल ले और इसमें शहद और अंडे का उजला भाग मिला ले अब इस पेस्ट को सर और बालों पर लगाए इसे दो घंटे तक रखा रहने दे उसके बाल शैंपू से ब खून को सक्रा और स्थर को कम करने में काफी ब्रभाबकारी साबिध होती है अगर आपको एकसिडिटी की समस्या है तो आलू का रस काफी फाइदे मन्द साबिध होता है इसके लिए इसके रस को रोजाना आधा कपी इससे आपको लाम मिलेगा अगर आपके चहरे पे दाग दब्बे हैं और पिंपल्स है तो आलू का रस काफी फाइदे मन्द हो सकता है क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में विटमन सी और भी होता है जो पोटाशियम, मैंगनिशियम, फास्पोस के साथ हमारी बहुत हल्प करता है जस जैसे खनिश भी इसमें पाए जाते हैं जो के हमारी स्किन के लिए बहुत फाइदेमंद होते हैं आलू के रस के साथ सैलरी जूस और खीरे का जूस दो चमच मिला कर पीएंगे तो पेट के रोग कम होने लगेंगे इस जूस को पीने से आसिडिटी, अलसर और पेट में जलन जैसी समस्याइं दूर हो जाएंगी यह बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो आप आलू से ले सकते हैं तो अपनी सब्जियों में तो आप आलू यूस करते ही हैं अगर आप आलू का जूस भी सेवन में लेगर आते हैं तो आपको बहुत फाइदे रज़र आएगे तो दोस्तो मिलते हैं एक नई टिप्स के साथ अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शियर, कमेंट का ना मत भूलेगा और वीडियो को नीचे जो रेड़ गर का सिस्प्राइब का बटन है वहाँ पे क्लिक ज़रूर करें ताके मेरे नई वीडियो की अपडेट साथ आप तक महों सके तो मिलेंगे दोस्तो नई वीडियो के साथ तक तक गुडबाई, have a nice day